हेलो बच्चों, क्या हाल है? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है योगेश वर्मा, आप सभी का Ysr Academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत है। सो, जैसा कि बच्चों हमारे प्रीवियस वीडियो में आ, हम देखिए हम ट्रिगो की सीरीज में चल रहे हैं, trigonometric third chapter maths one. हमारा जो प्रीवियस वीडियो था उसमें हमने दो sine rule and cosine rule phase two के कंप्लीट कर लिए और मैंने कोशिश की कि बहुत आसान तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊँ ताकि आपको चीज़ें याद हो जाए। तो अगर आप इस वीडियो पे सीधे हैं तो पहले प्रीवियस वीडियो देख लें एक बार और फिर इस पे आ जाए, क्योंकि आज हम जो है कहानी को आगे बढ़ाएंगे प्रोजेक्शन रूल और half angle and Napier analogy यानी कि tangent रूल, वो देखते हुए एक्सरसाइज में जंप करने वाले हैं अब आगे की तरफ, ठीक है। सो आज का पहला टास्क है बच्चों हमारी तीन चीजें कवर करना, प्रोजेक्शन, Half Angled जो कि इंपॉर्टेंट है, इवन नेपियर ऑल्सो वो भी हम कवर करेंगे, एंड हेरॉन्स फार्मूला भी देखेंगे, ठीक है। तो ये चार चीजें कम से कम हम इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है बच्चों। पर अगर आपको ये समझना है तो पहले प्रीवियस दो वीडियो, प्रीवियस वाला जो वीडियो है वो जरूर देख ले फेज टू का। Phase 1 हम हमारा पूरा का पूरा खत्म कर चुके हैं, ठीक है बच्चों। चलिए स्टार्ट करता हूं मैं भाई। प्रोजेक्शन रूल बच्चों हमको देखना है यहाँ पे, ये जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रोजेक्शन रूल लिख रखा हुआ है। तो ये प्रोजेक्शन रूल क्या है, कैसे काम करता है, वो सारा कुछ मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और इंपॉर्टेंट है थ्योरम, इसलिए भाई थ्योरम मैं एक्सप्लेन करूंगा कि इस थ्योरम को अगर एग्जाम में आ जाता है तो प्रूफ कैसे करना है। सपोज चार मार्क के लिए आ गया तो भाई ये गोल्डन हो जाएगा हमारे लिए, एकदम की एकदम ईजी थ्योरम है और आप बहुत आसानी से इसको प्रूफ भी कर सकते हैं, ठीक है। और प्रीवियस हम cosine तक खत्म कर चुके हैं बच्चों, सो कृपया करके जो है पिछला वीडियो एक बार देख लें। तो चलिए बच्चों मैं स्टार्ट करता हूँ कहानी। आ, कहानी स्टार्ट करने से पहले बच्चों कुछ चीज़ें, एक छोटा सा ट्रायंगल ले लेते हैं हम और उस ट्रायंगल के थ्रू मैं आपको जो है क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। सारे बच्चे यहाँ पे ध्यान देंगे। ये हमारा ट्रायंगल है suppose, okay so this is my triangle बच्चों। यहाँ पे आपको ट्रायंगल दिख रहा होगा। इस ट्रायंगल का नामकरण कर देते हैं ए बी एंड सी। अब देखो प्रोजेक्शन का मतलब पहले समझो, what is mean by projection. Sir projection का मतलब क्या होता है? तो भाई प्रोजेक्शन का मतलब हिंदी में, शुद्ध हिंदी में दैट्स परछाई। ये जो शब्द लिखा है बच्चों प्रोजेक्शन, इसका मतलब होता है परछाई। परछाई। अब परछाई किसकी? तो भाई परछाई किसकी होती है? शैडो। परछाई यानी कि शैडो। अब शैडो किसका होता है? तो सपोज सपोज अगर मैं इस ट्रायंगल पे बात करूं, ये एक साइड है बच्चों मेरा ए बी, अगर मैं इसकी परछाई ढूंढना चाहूँ, इसकी परछाई सपोज यहाँ पे आ, सूरज एक लगा हुआ है, सूरज जो है है तो सनलाइट आ रही है यहाँ से। अगर ये सनलाइट आ रही है, सन यहाँ पे सनलाइट आ रही है, तो इसकी जो परछाई बनेगी बच्चों, आप इतना ऑब्जर्व कर सकते हैं कि भाई ये ए बी की परछाई इस पे बनने वाली है। अब वो परछाई कहाँ तक बनेगी, ये भी एक क्वेश्चन है कि अगर यहाँ से परछाई बन रही है तो कहाँ तक बनेगी, क्या वो आगे जाएगी? नहीं। तो आपको पता है अगर इसकी परछाई बन रही है तो बच्चों वो ऐसे इस तरीके से बनेगी। अब ये इस तरीके से बनेगी तो मैंने उसके लिए क्या किया ना, एक एल्टीट्यूड ड्रॉ कर लिया यहाँ से यहाँ तक, that's A D, ninety degree altitude, that is height, ये मैंने यहाँ से ड्रॉ कर लिया बच्चों। अब मेरी जो ए बी की परछाई होगी वो यहाँ पे आएगी इस पे।
अब अगर ए बी की परछाई यहाँ पे आ रही है तो इसी परछाई को हमको ढूंढना है बच्चों। Same A B and A C, इन दोनों की परछाई अगर बी सी पे पड़ रही है तो what would be my B C, बस ये ढूंढना है, वही है प्रोजेक्शन रूल। अच्छा, अब इसका यूज कहाँ, तो सर इसका यूज ट्रायंगल में यूज करेंगे, बट ट्रायंगल के डेटा, मिसिंग डेटा को ढूंढने के लिए करना है। पर पहले आप प्रोजेक्शन रूल समझ लें कि भाई प्रोजेक्शन रूल एग्जैक्टली क्या है और ये, ये जो, जो गिवन है ये कैसे प्रूफ होगा। तो देखो प्रोजेक्शन रूल में, रूल में बच्चों प्रोजेक्शन जो रूल है हमारा तीन, अ, तरीकों से, तीन केसेस में प्रूफ होता है। तीन केसेस में इसलिए क्योंकि भी तीन टाइप के ट्रायंगल बन जाएंगे यहाँ पे। अगर मैं इसकी बात करूँ, सपोज मैं एंगल बी को लेके काम करना चाहता हूँ, ये मेरा एंगल बी है, इसको लेके आप सी ए तीनों के लिए प्रूफ कर सकते हैं। मैं एक के लिए प्रूफ करूंगा, बोल दूंगा सिमिलरली बाकी सब होना है। सो, अगर मैं बी के लिए प्रूफ कर रहा हूँ तो देखो एंगल बी तीन हो सकता है। एक तो ये, ये छोटा दिख रहा है आपको ऑब्ट्यूस, या ये ऐसे बड़ा भी हो सकता है, ये इस तरीके से। तो ये हो जाएगा, सॉरी, अ, पहला हमने गलत बोल दिया, acute, then this is obtuse, और ये ऐसे भी हो सकता है राइट। तो ये तीनों केसेस हमको देखने हैं बच्चों। अगर छोटा है 90 से यानी कि एक्यूट एंगल है, जैसा कि यहाँ पे है बी, अगर वो बड़ा हो गया यानी कि ऑब्ट्यूस हो गया, you can see this one, बड़ा ऑब्ट्यूस हो गया, ये you can see right angle. तीनों केसेस हमको देखने हैं और तीनों केसेस में बच्चों, अ, प्रूफ करके दिखाना है, ठीक है। चलिए पहले हम देखते हैं कैसे, कैसे हम प्रूफ करें। पहले हम, अ, नॉर्मल ट्रायंगल यानी कि मैं, अ, यहाँ पे अगर मैंने 90 से लेस लिया है तो पहले हम 90 के से लेस के लिए बात करेंगे, यानी कि एक्यूट एंगल के लिए बात करते हैं। तो भाई केस वाइज प्रूफ करूंगा बच्चों मैं यहाँ पे, अ, आप लिख लेंगे पहले ही परछाई, भाई प्रोजेक्शन मतलब परछाई होता है। तो अपन स्टार्ट करते हैं बच्चों थ्योरम को प्रूफ करना। केस वन, केस वन, इसके ये तीन रूल होते हैं, क्या होते हैं कैसे बाद में धीरे धीरे डिस्कस करेंगे। पहले हम तीनों, अ, केसेस सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा आउटपुट क्या निकल के आता है, ठीक है। तो मैं भाई पहला वाला थ्योरम प्रूफ कर रहा हूँ बच्चों, इसलिए मैंने एंगल बी यूज किया है। अ, मैं चाहता तो हाँ एंगल बी लेते हैं, तो बी से फर्स्ट वाला प्रूफ हो जाएगा। सिमिलरली लिख देंगे, दोनों प्रूफ होते हैं, उसको प्रूफ करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए केस वन बच्चों, अ, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे, अ, थ्योरम तो एज इट इज आपको वैसे लिखना है जैसे टेक्स्ट बुक में लिखा है, मैं खाली एक्सप्लेनेशन पार्ट दे रहा हूँ, यहाँ से आपको एक्सप्लेनेशन पार्ट सीखना है बहुत अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पे आप अगर पहला केस ऑब्जर्व करें बच्चों, मैंने लेस देन 90 बोला है बी, तो इस समय ये मेरा एल्टीट्यूड हो गया, आप अगर अच्छे से ध्यान दें। सो इन ट्राइंगल एबीसी, जो मेरा ट्राइंगल एबीसी है बच्चों, in triangle ABC AD is altitude, यानी कि हाइट बोल सकते हैं आप। अब अगर एबी, एडी एल्टीट्यूड है तो आप ऑब्जर्व करना, पहले मैं इस ट्राइंगल की बात कर रहा हूं ए बी और डी की। अगर मैंने यहाँ पे सनलाइट दी तो भाई इसका प्रोजेक्शन यहाँ पे बनेगा, यानी कि सर जो ए बी है ये ए बी, इसका projection you will get on B D, ये मेरा प्रोजेक्शन हो गया पहली बात। अगर ये मेरा प्रोजेक्शन हो गया तो और आप एक चीज और ऑब्जर्व करना बच्चों कि अगर मैं कॉस बी की बात करूं तो कॉस बी होता क्या है, कॉस बी एग्जैक्टली वो होता है बच्चों एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, ध्यान देना एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो बच्चों ये मेरा एडजेसेंट है यहां से यहां तक, ये कॉस बी का एडजेसेंट और 90 के सामने ये हाइपोटेनियस है, तो I can say हो जाएगा sir B D upon A B.
अब ए बी का लेंथ कितना है, तो देखो ये मैंने आपको पहले सिखा रखा है, ए के सामने वाला यूजुअल नोटेशन ये ए होगा, this is your B and this is your C बच्चों। तो भैया मुझे क्या मिल गया, cos B is equal to B D upon A B. A B is how much बच्चों, ए बी सी। सो यहाँ से ना मुझे बी डी की वैल्यू मिल गई कि B D is nothing but C cos B. ये मेरा पहला केस आ गया बच्चों। सिमिलरली अगर मैं बाजू वाले ट्रायंगल पे मेहनत करूं तो यहाँ पे अगर मैंने सनलाइट दी बच्चों तो इसका प्रोजेक्शन ये डीसी पे फॉर्म होगा। और अगर मैं यहाँ पे कॉस सी यूज कर लूँ, ये देखिए ये मेरा सी है, अगर मैंने यहाँ पे कॉस सी यूज किया बच्चों तो कॉस सी की वैल्यू हो जाएगी एडजेसेंट यानी कि सी डी अपॉन हाइपोटेनियस। इसके लिए देखो ये 90 डिग्री है बच्चों, तो ये सामने वाला हाइपोटेनियस यानी कि ए सी, तो यहाँ से मुझे ए सी की वैल्यू मिल गई, नॉट ए सी की वैल्यू, यहाँ से हमको मिल गया कि cos C is nothing but C D upon A C. You can see the value of A C, A C का वैल्यू बच्चों बी है, सो यहाँ से आपको सी डी की वैल्यू मिल जाएगी। This imply C D is nothing but B cos C. और अगर मैं मेरे दोनों फर्स्ट और सेकंड को ऑब्जर्व करूं तो what what these are, देखो बी डी और C D, where is B D, ये बच्चों बी डी है और ये पूरा सी डी है। I know पूरा मिला के क्या होना है, वो बी सी होना है, because है ना B C is nothing but B D plus C D. B D कितना आया बच्चों मुझे, that is C cos B, C cos B plus C D मेरे को क्या मिला, B cos C, B cos C, and you can observe your B C, full B C is A. So A, I think पहला प्रूफ हो गया बच्चों। पहले केस में, केस वन में in obtuse, in acute we have seen कि भैया A is equal to C cos B plus B cos C. याद कर लेंगे A is equal to either, ये आप ऐसे लिखे या ऐसे लिखे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उससे, ठीक है। मैं इनको रिवर्स कर दूं, पॉजिटिव है आप कहीं भी लिख दें। तो ये आ गया मेरा पहला केस प्रूफ। पर ये बच्चों पहला केस है, इस थ्योरम का पहला केस, मतलब मैं पहले इसको ही प्रूफ कर रहा हूं, बट इसको प्रूफ करने के भी तीन तरीके। First case when I have taken as angle as acute, ना I will talk about कि भैया अगर अपन ने ऑब्ट्यूस लिया होता तो क्या होता। सो बच्चों उसके लिए मैं एक नया स्लाइड ऐड कर ले रहा हूँ, ठीक है, इसी को कंटिन्यू कर रहा हूँ, इसी का केस टू, ठीक है, केस टू बच्चों, इसका केस टू मान लीजिए मेरा जो ट्राइंगल है, अपन देख लेते हैं ट्राइंगल। अब ऑब्ट्यूस पता नहीं इससे बनेगा कि नहीं, तो मैं ऐसे ही बना दे रहा हूँ बच्चों, नॉर्मली बन गया। अब रोटेट कर देते हैं इसको, हाँ जी। सो ये बच्चों हमारा ट्राइंगल है, थोड़ा इसको बड़ा कर ले रहे हैं, एक सेकेंड, ठीक है ना, इट इज ऑब्ट्यूस बच्चों, ये परफेक्ट ऑब्ट्यूस है, थोड़ा और सीधा कर लेते हैं। सो ना you get So this is my obtuse triangle बच्चों, एक ये देखिए ऑब्ट्यूस यानी कि ये देखिए ये एंगल आपको दिख रहा होगा 90 से बड़ा है बच्चों, ग्रेटर देन 90 है तो ये ऑब्ट्यूस है। मैंने इसको एक एक्सटेंडेड, एक्सटेंड कर दिया so that I can draw height. यहाँ से मैंने हाइट ड्रॉ कर दी बच्चों, इसको नाम दे दिया A B and C. So भैया बी के सामने ये छोटा बी हो गया बच्चों लेंथ, ये छोटा सी हो गया आपका और ये छोटा ए हो गया, ठीक है। इसको एक नाम दे देते हैं जहाँ पे हमने एल्टीट्यूड ड्रॉ किया है ए डी। अब बच्चों इसमें भी प्रूफ करके दिखाना है, सेम केस, सेम केस यानी कि बच्चों हमको प्रूफ क्या करना है, देखो सर प्रूफ क्या करना था, अगर आपको याद नहीं रहना कि भाई ये थ्योरम का ये, ये जो आउटपुट आया सर ये क्या है, तो मैं इसको याद करने का एक ट्रिक सिखाता हूँ बच्चों। देखो ए है, बी है एंड सी है, तो भैया ऐसे ऐसे सर्कुलर के वे में याद कर लीजिए आप। देखो जब भी मैं ए लूंगा तो A should be is equal to B cos C, देखो आगे वाला B cos C plus C cos B, C cos B, यही होता है बच्चों, यही हमको प्रूफ करना है, अभी हम यही प्रूफ कर रहे हैं। तो याद करना तो बहुत आसान है, बस आप इस सर्कल को याद रखें ए बी सी। इवन उसके जो बाकी भी है ऐसे ही याद करना है, जैसे B is equal to C cos A, A cos C, and C is equal to A cos B, B cos A. ऐसे हम तीनों याद रख सकते हैं, ये याद करने का तरीका हो गया। लेकिन प्रूफ अभी हम बच्चों यहाँ पे प्रूफ देख रहे हैं, ठीक है। मैं इसको रफ कर देता हूँ। सो भैया ये प्रूफ करना है मेरे को, तो चलो अब यहाँ पे देखो बच्चों, ये मेरा बी है, मैंने जब 90 डिग्री बनाया तो अब ये मेरे लिए एक राइट एंगल ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है। अच्छा अगर ये मेरा बी है बच्चों, ध्यान देना ये बी है तो ये पूरा 180 होता है, ये हमारा पाई होता है पूरा का पूरा। अगर पूरा 180 है बच्चों तो ये जो बचा हुआ एंगल है ना ये होता है पाई माइनस बी। बहुत ध्यान देना, ये अगर बी है तो this is my pi minus B, because ये पूरा पाई है यानी कि 180 डिग्री। सो अगर ये पाई माइनस बी है तो मैं इसमें अगर cos pi minus B apply कर दूं, यानी कि cos pi B pi minus B ढूंढूं, तो वो होता है बच्चों एडजेसेंट, यानी कि बच्चा लोग B D upon hypotenuse, your hypotenuse is A B, A B. So बच्चों मुझे पता है ए बी की वैल्यू सी है, तो it is B D upon C is cos pi minus. अच्छा एक खास बात और, कॉस पाई माइनस बी, अब देखो याद रहना चाहिए आपको, कॉस पाई, पाई देखो जिसके अपॉन में टू नहीं होता है उसमें नो चेंज, नो चेंज का मतलब cos will remain cos, cos cos रहेगा, कॉस चेंज नहीं होगा। जिसके अपॉन में टू आता है उसमें चेंज आता है, यानी कि cos become sine, sine become cos. तो यहाँ पे कॉस पाई माइनस बी बच्चों कॉस ही रहेगा और साथ में बी आ जाएगा। अब लेकिन ये कौन सा क्वाड्रेंट है, तो सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है तो बाहर माइनस आ जाएगा। ध्यान रखना है बच्चों, हर एक बात एक एक प्रॉपर बातें याद रखनी है। मैंने यहाँ पे क्या बोला, it is cos pi minus B, pi minus B is equal to B D upon A B.
B D upon A B यानी कि ए बी की वैल्यू इज सी, तो मुझे यहाँ से बी डी की वैल्यू मिल जाएगी। So therefore B D is equal to minus C cos B. ये मिल गया मुझे पहला point. This what we got, we got this B D. अब नाउ ये तो एक हो गया, मैंने बी निकाल लिया, एंगल बी। Now will also work out for C. अब वहाँ पे मेरा सी है, अब सी के लिए मैं कैसे वर्कआउट करूँ बच्चों? सी के लिए अगर मुझे वर्कआउट करना है तो सी के लिए अपन कैसे वर्कआउट करेंगे? ये सी है, ये निकालना है, तो अब इसके लिए मुझे पूरा ट्राइंगल देखना पड़ेगा। पूरा ट्राइंगल देखने का मतलब है कि मुझे ये पूरा यहाँ से यहाँ तक काम करना पड़ेगा। एक सेकंड बच्चों, हाँ जी, सो पूरे ट्राइंगल को देखना पड़ेगा। आप कौन सा, ए डी सी, अच्छे से देखना, इन ट्राइंगल ए डी सी, ये पूरे ट्राइंगल में if I see cos C, अगर मैं कॉस सी को देखूं, केवल कॉस सी, तो देखो बच्चों कॉस सी क्या होता है, एडजेसेंट। एडजेसेंट मतलब बच्चों ये पूरा डी से सी अपॉन हाइपोटेनियस। सो इसके लिए हाइपोटेनियस कौन है, 90 के सामने वाला AC, so it is AC. So बच्चों एसी की वैल्यू मुझे पता है, AC turns out to be what आपका बी। सो यहाँ से मुझे डीसी मिल गया, DC is equal to B cos C, this is my two. अब अगर मैं इन दोनों को ऑब्जर्व करूँ ना, सुनना अच्छे से, देखो बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करना, ये मिला बी डी यानी कि सर ये वाला, और ये पूरा मिला सी डी, ये देखो सी डी। सर मुझे तो खाली ना ये वाला पार्ट चाहिए ना, ए, ए इज इक्वल टू, तो मुझे तो खाली बी सी चाहिए था। और अगर आप ऑब्जर्व करो सर मुझे पता है बी सी होता है पूरा सी डी माइनस ये छोटा सा बी डी, पूरा बी सी है ए इज इक्वल टू पूरा C D, see you can see पूरा C D is B cos C minus B D, B D is how much बच्चों, B D is minus C minus C cos B. और जिस दिन मैं देखूंगा माइनस माइनस प्लस हुआ तो A is B cos C plus C cos B, and I think बच्चों प्रूफ हो गया वापस से। यू कैन सी ये सेकेंड केस भी डन। तो भाई पहला केस नॉर्मल था, सेकेंड केस में थोड़ी मेहनत की हमने कि भाई एक्सटेंड किया, हाइट बनाई, पाई माइनस बी लाया, इसमें अप्लाई किया, देन पूरे ट्रायंगल में अप्लाई किया, देन बीसी निकालने के लिए बड़ा वाला माइनस बी डी कर दिया तो बीसी आ गया। दैट्स इट, यहाँ पे हमारा आउटपुट निकल गया। केस थ्री बच्चों, थर्ड केस इसी थ्योरम का, that is case number three. Case number three in right angle triangle. Suppose बच्चों हमको राइट एंगल ट्रायंगल पे काम करना है, ये सपोज मेरा राइट एंगल ट्रायंगल है 90 डिग्री वाला, ठीक है, ये सपोज 90, एक राइट एंगल ट्रायंगल है बच्चों, यहाँ पे 90 डिग्री बन रखा है, इसको भी नामकरण कर देते हैं फटाक से एबीसी, पर छोटा सा एकदम फट से प्रूफ हो जाएगा। ए के सामने का लेंथ छोटा ए, दिस इज योर छोटा बी, बी के सामने दिस इज योर छोटा सी, ठीक है बच्चों, ये लेंथ है पूरा इसका।
सेम केस प्रूफ करना है, ये केस नंबर थ्री, सेम वही आंसर आएगा, A is equal to B cos C plus C cos B. अब कैसे है ना, अब ऑब्जर्व करेंगे सब बच्चे। देखो मैं पहले बी की अगर बात करूँ, ये बी है और ये सी है, मैं दो को ले लेता हूँ। तो बच्चों अगर मैं कॉस बी बोलूँ या आपको बोलूँ कॉस सी निकालो, तो बच्चों कॉस बी का सीधा सीधा मतलब है सर बी नाइन्टी है तो इट इज नाइन्टी, जो कि होता है अंडा जीरो। एंड कॉस सी अगर मैं बोलूँ तो सर कॉस सी क्या होता है, एडजेसेंट, एडजेसेंट यानी कि बच्चों A upon adjacent upon hypotenuse, A upon B. So यहाँ से ए की वैल्यू मिल गई सर, ए की वैल्यू मिली बी कॉस सी, लेकिन सर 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 ये तो A is equal to B cos C आ गया, पर ए क्या होता है B cos C plus C cos B, C cos B मैंने अपने मन से लिख दिया, पर सर ऐसा कैसे अपने मन से लिख सकते हैं? देखो बच्चों यहाँ पे ध्यान दो तो कॉस बी की वैल्यू जीरो है, आई कैन दो सौ परसेंट राइट, अगर आप मेरे को बोलो तो आई कैन राइट दिस, एक सेकेंड ना बच्चों इसको रफ करता हूँ तो आपको ज्यादा समझेगा। यहाँ पे मुझे कॉस बी की वैल्यू पता है जीरो है, मुझे ए की वैल्यू क्या है B cos C, but I know कि ए की वैल्यू क्या होती है, that is B cos C plus C cos B. तो मैंने ना यहाँ दिमाग लगाया सर नहीं है तो मैंने सी इंटू जीरो लिख दिया, वो तो मैं कहीं भी लिख सकता हूँ, जीरो से मल्टीप्लाई करके कहीं भी लिख दो क्या फर्क पड़ेगा, ये तो जीरो ही है, और ऐड होने पे वो मर गया, वो गायब हो जाएगा। और मुझे पता है कि जीरो किसकी वैल्यू है बच्चों, B cos C plus C, zero is nothing but cos B, और ये प्रूफ हो गया बच्चों थर्ड केस। तो यहाँ पे तीनों के तीनों केस प्रूफ हो गए। ये आपने भले आपके लगभग हमारे सोलह मिनट लगे हैं, पर सोलह मिनट में दो सौ परसेंट आपको तीनों केस क्लियर हो जाएंगे। खाली एक बार अच्छे से देख लो एकदम सोलह मिनट कॉन्सेंट्रेट करके, तो आपका ये थ्योरम प्रोजेक्शन रूल दो सौ परसेंट क्लियर हो जाएगा तीनों केस के साथ, case one, case two, case three, जिसमें हमने फर्स्ट पार्ट प्रूफ किया बच्चों, केवल first part. Similarly we will write कि बचे हुए दोनों प्रूफ हो जाएंगे, सिमिलरली बचे हुए दोनों प्रूफ, बचे हुए दोनों का मतलब देखो याद करने का तरीका सिखाया है, बी इज इक्वल टू, जैसे मैंने A is equal to B cos C, तो बी, बी में क्या क्या बी नहीं आएगा उस तरफ, बाकी दोनों आएंगे, यानी कि ए कॉस सी, ए के साथ C plus C cos A, याद हो गया, और सी के साथ आ जाएगा बच्चों हमारा B cos A plus A cos B, कहानी खलास, ये तीनों, दैट्स इट, खत्म थे। चलिए आगे बढ़ते हैं, this is we have done with this theorem. अगला आगे बढ़ ले रहे हैं बच्चों, दैट्स Napier Analogy. अच्छा ये पहले दे रखा है, tangent रूल बोलते हैं इसको बच्चों। जैसे हमने तीन देखे अब तक, कौन कौन से, sine cosine, sine cosine देखा था तो tangent मिसिंग था, ये tangent है आपका। प्रोजेक्शन देखा लेकिन हमने बीच में ना will see tangent, see you can see tan का फॉर्मूला बहुत ज्यादा यूज नहीं होता है बच्चों, पर कभी काल सवाल में फंसा सकता है आपको, सीईटी के सवालों में तो फंसा ही सकता है।
कि tan B minus C upon two equal होता है B minus C upon B plus C into cot A by two. Even इतना ही नहीं, और भी होते हैं बच्चे, जैसे बी माइनस सी है तो ए माइनस बी भी मिलेगा, ए माइनस सी भी, सी माइनस ए भी मिलेगा, पर उतना आपको डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, just have to remember one. इसको याद रखिए, अपने लगभग सारे काम निपट जाएंगे। अच्छा, इसको प्रूफ करना भी आना चाहिए लेकिन आपको, ठीक है, याद रखना अपनी जगह। मान लीजिए एग्जाम में यही प्रूफ करने को आ गया, बोल दिया क्वेश्चन में proof that that this is equal to this, question as a question आ गया। ऐसे तो नेपियर बहुत ज्यादा यूज नहीं होता है, बट मान लीजिए आपको एक सवाल आ गया और उस सवाल में बोला इन दोनों को प्रूफ करो कि इक्वल है बोर्ड में, तो वहां पे आपको भी प्रूफ करने आना चाहिए। और इसको प्रूफ करना बच्चों बहुत आसान है। इसको प्रूफ करने के लिए आपको साइन रूल का यूज करना है। आप साइन रूल यूज करिए, दो मिनट में आंसर आएगा। सी ईयर आपको पता है कि भैया मैंने मतलब हमने पढ़ा है कि बी और सी की बात हो रही है, तो बच्चों मुझे पता है कि B upon sine B equal होता है सी अपॉन साइन सी के। एंड इससे मैं बिंदास बोल सकता हूं कि sir B upon C equal है sine B upon sine C के। इवन अगर आपको याद होगा तो मैंने प्रीवियस वीडियो में डायरेक्ट ये लिखा है कि बच्चों ये हम साइन रूल का एक, एक, एक पार्ट है, इसको हम यूज करके सवाल सॉल्व कर सकते हैं, तो मुझे ये लाइन लिखने की जरूरत ही नहीं थी, बट ठीक है मैंने क्या किया भैया लिख दिया और बाद में इसको इधर इसको इधर, दैट्स अल्टरनेंडो। अगर आपको याद हो ninth class ratio and proportion में भाई ऐसा कैसे होता है सर, ये फ्लिप कैसे होते हैं, तो ये अल्टरनेंडो से होते हैं। अब मुझे क्या आंसर चाहिए, देखो दो मिनट में आंसर आ जाएगा। सर बी बाई सी आ गया, लेकिन सर मेरे को यहाँ पे ना बी माइनस सी और बी प्लस सी चाहिए। तो बच्चों ना आपको अगर याद हो, अगर दो रेशो कभी सेम है, ये हमने बचपन में पढ़ा है नाइन्थ क्लास में, तो अगर मैंने यहाँ theorem on equal ratio sorry C N D लगा दिया, componendo and dividendo, C N D that's called componendo nendo and dividendo. अगर मैंने यहाँ पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दिया तो सर होता क्या है ना, नीचे वाली चीज ऊपर ऐड हो जाती है और सेम चीज डिनोमिनेटर में सब्ट्रैक्ट में आती है। यहाँ भी C plus D C minus D. तो अगर मैं इस प्रॉपर्टी का यूज यहाँ पे कर दूं तो बाय सी एंड डी यानी कि बाय कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, ये हो जाएगा बच्चों B plus C upon B minus C is equal to sine B plus sine C upon sine B minus sine C. देखो सेम चीज है, दो रेशो इक्वल थे, सी एन डी अप्लाई कर दिया। अब सी एन डी अप्लाई करते ही देखो क्या हो जाएगा बच्चों, सी एन डी अप्लाई करते ही आपको लगभग ऐसा दिखने लगा। बस सर दिक्कत यह है कि माइनस प्लस ऊपर नीचे वो कर देंगे अपन, लो अब भी कर दिया मैंने, फ्लिप कर दिया इन्वर्टेंडो से, तो बी माइनस सी ऊपर बी प्लस सी नीचे। यहाँ पे बच्चों sine B minus sine C ऊपर हो गया और प्लस वाला नीचे हो गया। तो देखो एक पार्ट तो आ गया आंसर का, आप अगर ऑब्जर्व करें तो एक चीज आ गई सर, ये वाला पार्ट आ गया। अब सर बाकी ले आओ, यहाँ टेन चाहिए, यहाँ कॉट चाहिए, अपने पास साइन वाइन रखा है। अच्छा एक चीज और, यहाँ प्लस माइनस है, यहाँ प्लस माइनस में तो नहीं है, दो चीजें साइन वाइन प्लस में कहाँ है, नहीं है, ये तो इसके साथ इंटू में, ये इधर है, अगर ये भी इधर आएगा तो डिवाइड डिवाइड में आएगा। तो सर एक काम करो, पहले प्लस माइनस हटा दो, और प्लस माइनस हटाने का सबसे बेहतरीन फॉर्मूला सासू चोर, सासू चोर फॉर्मूला, यानी कि सी एन डी फॉर्मूला जिसको आप बोलते हैं। तो या साइन साइन माइनस, तो बच्चों चार लाइन है, सासू चोर चोर ससुर, चोर यानी कि साइन, चोर यानी कि कॉस, ससुर यानी कि साइन, एस आया तो साइन, सी आया तो कॉस। तो आप देखेंगे भैया ये क्या हो जाएगा, ये जो मैं बोल रहा हूँ अगर आपको ना समझे तो मैं आपको फॉर्मूला भी लिख के दे दे रहा हूँ बच्चों कि sine C minus sine D होता है आपका टू टाइम्स सासू चोर चोर ससुर cos C plus D upon two into sine C minus D upon two, ये होता है बच्चों। तो अगर मैं यहाँ ऊपर अप्लाई कर दूं तो ये देखो ये हो गया B minus C upon B plus C is equal to sine B minus sine C हो जाएगा बच्चों two cos B minus C B plus C upon two into sine B minus C upon two. Same denominator में बच्चों प्लस में, तो प्लस के लिए जैसे माइनस के लिए कॉस पहले साइन बाद में, तो प्लस के लिए कॉस पहले साइन पहले आता है, कॉस बाद में आता है, सासू चोर। तो भैया प्लस के लिए क्या हो जाएगा, पहले साइन आ जाएगा, तो sine B plus C upon two into cos B minus C upon two. और अगर मैं यहाँ ऑब्जर्व करूँ ना बच्चों, टू से टू मर गया, ये हो गया B minus C upon B plus C is equal to cos upon sine cot होता है बच्चों, cot B plus C upon two into sine upon cos tan होता है, tan B minus C upon. अब आप ऑब्जर्व करें लगभग आंसर आ गया। देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, tan B minus C upon two, ये आ गया tan B minus C upon two, इसको इधर भेज दो तो ये देखो tan B minus C upon two is equal to, ये बच्चों कॉट में है, इधर आएगा तो वन अपॉन कॉट हो जाएगा। ऑब्जर्व करना, ये जब इस जिस दिन इधर आएगा, इधर इंटू में, इधर आएगा तो डिवाइड में, पर मैं डिवाइड में नहीं, मैं इसको लिख दूंगा this is B minus C upon B plus C, यहाँ पे कॉट में यहाँ आएगा तो टेन हो जाएगा, B plus C upon two. Almost answer आ गया, लेकिन एग्जैक्ट नहीं आया सर। देखो फर्स्ट पार्ट आ गया, सेकंड आ गया, थर्ड में sir cot A by two चाहिए। देखो बच्चों ऑब्जर्व करो, अपन ने पढ़ा है ये ट्रायंगल की बात हो रही है और ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है। तो मुझे पता है B plus C can be written as pi minus A, अच्छे से बोलना आया नहीं, पाई मतलब 180 याद रखना कदो, पाई का मतलब 180 होता है। So it can be B plus C can be written as pi minus A. तो यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, ये B minus C upon B plus C tan, it is pi minus A upon में टू है, दोनों दहेज है। देखो ये दहेज है, सबको मिलेगा, पाई को भी मिला और ए को भी, बी प्लस पाई माइनस ए ऊपर, अपॉन में टू था, दोनों को दे दिया। और अगर आपको मैंने अब भी बताया अपॉन में टू दिखा तो change, tan turns out to be cot, साथ में जो है a by two, first quadrant है, सब पॉजिटिव होता है। और मेरे को लग रहा है आपका थ्योरम प्रूफ हो गया। बहुत चिंदी था, अब बस बहुत चिंदी में कुछ खास बातें याद रखने वाली थी। कुछ खास बातों में पहली खास बात सी एन डी आना चाहिए, कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो नाइन्थ क्लास क्या होता है। सेकंड, आपको सासू चोर फॉर्मूला आना चाहिए, यानी कि ये वाला फॉर्मूला क्लियर होना चाहिए बच्चों, ये पूरा, तब आप इसको रिप्लेस करेंगे और बस रिप्लेस करते ही कहानी खत्म। इवन ये भी पता होना चाहिए कि पाई बाय टू में चेंज होता है, पाई में चेंज नहीं होता। अगर यहाँ पे पाई होता तो बच्चों टेन का टेन ही आता, पाई बाय टू था इसलिए टेन का कॉट बन गया, ठीक है। ये बेसिक्स हैं, बहुत छोटी छोटी बातें हैं। अगर आपकी बेसिक्स नहीं क्लियर है ट्रिगो को लेके तो प्लीज कमेंट, सो मैं उस पर एक स्पेशल सीरीज बना दूंगा पूरी ट्रिगो, ताकि आपको जो है भयंकर तरीके से सब याद हो जाए। ये जबकि सबसे डिफिकल्ट फॉर्मूले में से कंसिडर किया जाता है बच्चों, ये बहुत रेयर यूज होते हैं, कम यूज होते हैं, तो बच्चों को आते नहीं है। तो अगर आपको दिक्कत है तो आप कमेंट करिए, मैं आपको पूरा का पूरा वीडियो बना के दे दूंगा, एक सीरीज बना के दे दूंगा प्रॉपर, जिसमें बहुत सारे सवाल भी करवा दूंगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो next, uh, that's half angled formula. अब ये है महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए बच्चों, सबसे जबरदस्त चीज हाफ एंगल फॉर्मूला। देखिए half angle formula, sine cosine half angle, इसी पे आपके पूरे के पूरे एक्सरसाइज का जीवन टिका है। सो अब ये तीन चीजें बहुत स्ट्रांगली कर लें। पहला साइन रूल अच्छे से आना चाहिए, cosine रूल अच्छे से आना चाहिए, तीसरा हाफ एंगल बहुत अच्छे से आना चाहिए। देखो हाफ एंगल को याद करना वाज लाइक एकदम चिंदी, लेकिन पहले प्रूफ तो करें कैसे होता है। अच्छा हाफ एंगल से अपन हेरॉन्स फॉर्मूला भी बना सकते हैं जी भाई। अगला पॉइंट हमारा है हेरॉन्स ही, सॉरी अगला जो है भाई वो हमको हेरॉन्स देखना है बच्चों, ठीक है। तो भाई पहले कंटिन्यू करते हैं यहाँ से, छब्बीस मिनट पहुंच गए अपन, ठीक है। सो हाफ एंगल फॉर्मूला, ओके। देखिए बच्चों हाफ एंगल में मतलब आपको तीनों की बातें करनी है, साइन कॉस और टेन। साइन में sine A by two, half angle यानी कि व्हाट, हाफ आधा एंगल, जैसे sine A it's a full angle, जिस दिन मैंने ए को ए बाई टू कर दिया दैट्स हाफ एंगल। तो अब ये आने के लिए ना आपको थोड़ा सा ट्रिगो आना चाहिए इलेवेंथ क्लास का। अब इलेवेंथ क्लास का क्या क्या आना चाहिए पहले वो समझते हैं। तो अगर आपने इलेवेंथ क्लास में ना बच्चों कॉस टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ा हो, इसके तीन फॉर्मूले होते हैं, दो हमारे काम के। पहला one minus two sine square, एक ये आना चाहिए, क्यों? क्योंकि देखो यहाँ से कुछ हमको मिलेगा। और एक आना चाहिए बच्चों cos two theta is equal to two cos square minus one, ये दोनों हमको आने चाहिए कि भैया हमने इलेवेंथ में पढ़ा है। अगर मैं इसको ब्रेक करूँ ना बच्चों, इसको इधर और इसको इधर, तो यहाँ से मुझे मिलेगा कि two sine square is nothing but one minus cos two theta, यानी कि in short sine square is equal to one minus cos two theta upon two. इस टू को मैंने वहां फेंक दिया, ठीक है, यहाँ से रफ कर दिया। सिमिलरली यहाँ से बच्चों मुझे मिलेगा कि cos square is nothing but one plus cos two theta upon two. ये दो बातें हमको याद होनी चाहिए, एक ये और एक ये।
क्योंकि इन्हीं का यूज करके मैं सारे हाफ एंगल प्रूफ करूंगा। मैं पहले आप प्रूफ देखिए, लास्ट में जब मैं याद कराऊंगा ना आपको 200% याद हो जाएगा सबको, ठीक है। सो पहले हम समझते हैं, खाली पहले समझो। यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा मिला, अगर मैं इसी को और सही करूं बच्चों तो यहाँ से मेरे को साइन थीटा मिलेगा रूट में 1 minus cos two theta upon two. और अगर हाफ एंगल ले आऊं बच्चों, देखो एंगल को 2 से डिवाइड किया तो यहाँ भी एंगल 2 से डिवाइड हो जाएगा, जिस दिन 2 से डिवाइड होगा 2 2 कैंसिल हो जाएगा। तो अल्टीमेटली मुझे साइन थीटा बाय 2 क्या मिला, ध्यान देना बच्चों, sine A by two, theta की जगह ए यूज कर रहा हूं, is nothing but under root of 1 minus cos A upon two. देखो 2 2 मर गया तो it is 1 minus cos theta upon 2, बस मैंने वही यहाँ पे लिख दिया ए के लिए। कहानी हमारी यहाँ से स्टार्ट होगी, लेकिन उसके लिए बेसिक्स फाउंडेशन जो आपका स्ट्रांग होना चाहिए, नहीं तो फिर आपको कुछ समझेगा नहीं कि सर कहाँ से क्या आ गया। आप रट तो लेंगे, आपको याद हो जाएगा जो मैं लास्ट में बोलूंगा, लेकिन कंसेप्ट खोपड़ी से अब ऊपर होगा खोपड़ी के। तो भैया ये, ये कहानी बेसिक्स इलेवेंथ की, जहां से हमने साइन ए बाई टू लाया। ऐसे ही कॉस ए बाई टू यहाँ से आएगा, तो कॉस ए बाई टू जब आएगा तब देखेंगे, ठीक है। इसको क्लियर करते हैं ताकि हम भैया एसओटी में आ सके। ये हम ट्रिगो चले गए थे इलेवेंथ क्लास। अब मैं एसओटी पे आता हूँ बच्चों। अब एसओटी मतलब वही हमारा ट्राइंगल, ये ऐसे जो हम ट्रेडिशनल ट्राइंगल हमारा यूज करते हैं, ये बच्चों A B C notation, usual notation, A के सामने छोटा ए, बी के सामने छोटा बी और सी के सामने छोटा सी। अब मुझे प्रूफ करना है तो मैं खट से देखो कॉस ए दिखा तो मेरे को तुरंत cosine क्लिक होगा, और cosine का फॉर्मूला आप सबको पता है, दैट इज 1 माइनस, देखो ए की बात हो रही है, ये ए अगर आपको याद होगा मैंने कैसे याद कराया था बच्चों, एक से टच वाले दोनों ले लो, यानी कि B square plus C square minus A square upon two A B. बहुत अच्छे से ध्यान देंगे सारे बच्चे। अब मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि मेरे को वही दिख रहा है केवल, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई किया बच्चों, ये टू ए बी हो गया, minus B square minus C square, देखो सारी साइन चेंज हो गए, प्लस ए स्क्वायर और अपॉन में बैठा है टू ए बी। अब सर इसको आगे कैसे ले जाऊं, तो इसको आगे ले जाने से पहले आपको ना थोड़ा सा ये पता होना चाहिए कि सर पेरीमीटर क्या होता है ट्रायंगल का। तो पेरीमीटर जिसको हम एस से डिनोट करते हैं वो होता है बच्चों, नॉट एस से, पेरीमीटर पी से डिनोट होता है, एस से सेमी पेरीमीटर होता है, आधा पेरीमीटर का आधा, उसी का काम है मेरे को। ये तीनों का सम, ये तीनों को सम को पेरीमीटर बोलते हैं बच्चों। जिस दिन मैंने उसका आधा कर दिया तो मेरे को टू एस मिलता है, एस की वैल्यू। ये हम हेरोन्स फॉर्मूला में पढ़ते हैं। अगर आपने हेरोन्स फॉर्मूला पढ़ा हो, मैं आ जाता हूँ हेरोन्स फॉर्मूला में सीधे सीधे। हेरोन्स फॉर्मूला में एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है बच्चों under root of S, S minus A, S minus B, S minus C. ये हेरोन्स फॉर्मूला है जहां पे S is semi perimeter, semi perimeter. अब सेमी पेरीमीटर मतलब पेरीमीटर का आधा, पेरीमीटर होता है बच्चों A plus B plus C, उसका आधा, that is semi perimeter S. For any triangle area of triangle निकालना है, तीनों साइड दिया है, ये सबसे बेहतरीन तरीका है।
पर फिलहाल हम, हम अभी बैक टू our work कि sir S S is this. अब अगर ना बच्चों आप यहाँ से अच्छे से ध्यान दो यहाँ पे, तो आपको ना कुछ दिख रहा होगा। देखो क्या दिख रहा है, मैं इसको ना थोड़ा सा री कैलकुलेट करके मतलब प्रॉपर तरीके से लिख रहा हूँ। ए पॉजिटिव है उसको पहले लिख दिया, प्लस यहाँ पे टू ए बी है उसको बाद में लिख दिया, माइनस बी स्क्वायर है। एक काम कर रहे हैं ना, थोड़ा और सही करते हैं बच्चों, थोड़ा इसलिए सही कर रहा हूँ क्योंकि इसमें स्क्वायर होल स्क्वायर बन नहीं है। देखो थोड़ा और सही कैसे किया मैंने, पहले ना ए स्क्वायर को रहने दे रहा हूँ मैं, इसमें ए बी है, ये बी है, ये ए है, इनको ना सबको साथ में लाओ, थोड़ा साथ में नहीं लाएंगे तब तक हमारा काम नहीं होने वाला है, जब तक ये सारे साथ में नहीं आएंगे। अब इसको साथ में लाने के लिए क्या करूं बच्चों, कैलकुलेशन एरर है, मैं वही बोला अपन बहुत मेहनत कर रहे हैं, नहीं नहीं कैलकुलेशन एरर हो गई है। देखिए क्या दिक्कत हो गई ना, फॉर्मूला गलत लिख दिया मैंने कॉस का, तभी मैं बोलूँ हो क्यों नहीं रहा है। यहाँ पे टू बी सी होता है बच्चों, बी और सी है ना उसके साथ वाले आते हैं, ध्यान रखना भाई, cosine रूल गलत लिख रखा है अपन ने। C square plus B square minus A square upon में टू बी सी आता है, ये दोनों आते हैं, सामने वाला नहीं आता, ठीक है, थोड़ा मिस्टेक करेक्शन कर लेना। It is under root of, जैसे यहाँ पे टू बी सी आएगा it is two B C minus B square minus C square plus A square ना, इट इज करेक्ट। देखिए बच्चों मैं एडिट वेडिट नहीं करता है, वो तो इंस्टेंट क्लिक, अपन कहाँ मिस्टेक है तुरंत, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो ये क्या हो जाएगा बच्चों, अब अगर मैं इसको ऑब्जर्व करूँ, ये देखिए ये पूरा मेरा, जिस दिन मैंने इससे माइनस कॉमन निकाला ना, ऑब्जर्व करना, ए स्क्वायर पॉजिटिव उसको वैसे ही रख दिया, जिस दिन मैंने यहाँ से माइनस कॉमन निकाला ये हो जाएगा B square minus two B C plus C square. देखिए मैंने माइनस कॉमन निकाला है, अच्छे से ध्यान देना, इन तीनों से माइनस कॉमन निकाल लिया। अच्छा माइनस कॉमन निकालते ही हुआ क्या, it is A square minus two A B plus B का बी स्क्वायर का फॉर्मूला बन गया। और अगर फॉर्मूला बन गया तो मैं इसको बच्चों तुरंत लिख सकता हूँ under root of A square minus, ये बन जाएगा बच्चों मेरा बी प्लस सी का whole square upon two B C. Observe करना, not B plus C, it's B minus C का, it is B minus C का होल स्क्वायर अपॉन में टू बी सी बैठा है। ऑब्जर्व करना, A square minus two A B plus B square, it is nothing but B minus C का होल स्क्वायर। अब अगर मैं देखूं ये क्या है, बी माइनस सी है, उसका भी स्क्वायर है, होल स्क्वायर है। तो इसको अगर मैं एक्सपांड कर दूं बच्चों, ये देखो ये ए का स्क्वायर माइनस, ये पूरा बी समझो, A square minus B square, जो कि हम बचपन से पढ़ रहे हैं, A minus B and A plus B होता है। अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो बच्चों ये 200% राइट है, A minus B and A plus B. अगर मैंने यहाँ ब्रैकेट ओपन कर दिया बच्चों तो ये हो जाएगा आपके ब्रैकेट में it is A, it is minus B and minus minus plus C, second bracket जो है वो as it is upon two B C. अब देखिए भाई कंप्लीट होने को है, एकदम ध्यान देंगे सब बच्चे। थोड़ा सा मैंने जब बोर्ड में जगह कम थी तो इसको स्क्वीज किया, ज़्यादा स्क्वीज हो गया ऐसा लग रहा है, ठीक है, आपको सम दिखेगा।
अब केवल ना भाई हेरोन्स फॉर्मूले पे फोकस रखना सब लोग, यानी कि सेमी पेरीमीटर पे फोकस रखना। यहाँ पे देखो बच्चों ए प्लस सी है, यहाँ पे ए प्लस बी है, यहाँ पे ए प्लस सी है, माइनस बी को मत देखो, it is here, it is A plus B. अब अगर मैं ध्यान दूं ना बच्चों, थोड़ा सा, थोड़ा सा अगर मैं ध्यान दूं तो इस ए प्लस बी को और इस ए प्लस सी को आई कैन रिप्लेस। देखो यहां से ए प्लस बी क्या हो जाएगा बच्चों, टू एस इधर आएगा माइनस सी, सी को इधर भेज दिया तो ए प्लस बी मिल गया। तो A plus B can be written as two S minus C and A plus C can be written as two S minus B. अच्छे से देखना क्या हो रहा है, ये, ये हो रहा है ए प्लस सी को मैंने रिप्लेस कर दिया बच्चों two S minus B, already, already एक माइनस बी बैठा है और यहाँ पे इसको रिप्लेस किया टू एस माइनस सी और ऑलरेडी एक सी बैठा है। अगर नहीं समझाओ तो पूछना बच्चों। ये देखो वापस देखते हैं, A plus C, C here, ये ए, ए प्लस सी, ए प्लस सी क्या हो जाएगा, टू इधर गया तो टू एस और बी इधर गया तो माइनस बी, तो A plus C can be written as two S minus B और ये टू एस माइनस सी। अब जिस दिन दोनों ऐड हुए बच्चों, ये आउटपुट देंगे हमको under root of two S minus two B second bracket two S minus two C upon two B C. और अगर आप ध्यान दें तो इससे टू कॉमन, इससे भी two common, total four common, total कितना कॉमन बच्चों, फोर कॉमन। तो ये क्या बचा, यहाँ से भी टू कॉमन है, यहाँ से भी, तो एक टू तो कट गया बच्चों, एक टू बच गया और S minus B S minus C upon B C बचा, जबकि दोनों टू कट जाने चाहिए थे। बच्चा लोग कहीं कैलकुलेशन झोल हो गया क्या? देखिए ये अपॉन वाला टू स्टार्ट से ही गायब है, ये अपॉन में टू, तो ये बच्चों फोर हो जाएगा यहाँ पे सीधे सीधे, ठीक है, ध्यान देना भाई थोड़ा सा, ये फोर हो जाएगा, यहाँ पे भी फोर होगा, सो that to to सारे टू कट जाएंगे बच्चों, कोई टू नहीं बचेगा। अगर आपको समझाओ, नहीं समझाओ तो भाई मैं एक बार और एक्सप्लेन कर देता हूँ। It is S minus B S minus C upon B C. आप देखेंगे यहाँ पे ये टू खा गए थे अपन, मैंने यहाँ तो रख दिया, फिर ये टू मिस हो गया था, ये टू हमने लिखा ही नहीं था। अगर वो टू है तो क्रॉस मल्टीप्लाई आने के बाद बच्चों ये टू टू सा फोर हो जाएगा, तो ये सब जगह फोर आएगा और यहाँ पे two common two common two two सा फोर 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 पूरा कैंसिल हो गया एंड we got half angle. पहला फॉर्मूला that is क्या मिला भाई हमारा पहला फॉर्मूला हाफ एंगल का, sine A by two is nothing but under root of S minus B S minus C. ओ, ये बंद हो गया, एक सेकंड बच्चों होल्ड करते हैं। सो बच्चों थोड़ा डिस्टर्ब हो गया था लेक्चर क्योंकि लाइट चली गई थी। चलिए रिज्यूम करते हैं लेक्चर को, कंटिन्यू करता हूँ मैं। सो जैसे कि मैं आपको बता रहा था भाई, ये हमारा प्रूफ हो गया, ये हमारा sine ए बाई टू का फॉर्मूला था, इसको मैंने शायद थोड़ा सा स्क्वीज किया था तो सब उड़ गया है। ठीक है कोई नहीं, मैं एक नए स्लाइड पे ले लेता हूँ। तो भाई बच्चों हमारा साइन हाफ एंगल मिल गया sine ए बाई टू, और sine ए बाई टू हमको क्या मिला है, that is under root of S minus B S minus C upon B C.
ये है हमारा sine ए बाय टू। अच्छा पेन भी भाई जाड़ा हो गया है, लाइट जाने की वजह से सब कुछ डिस्टर्ब हो गया था। चलिए सो भैया यहाँ पे हमको मिल गया sine half angle का फॉर्मूला। सिमिलरली बच्चों हम cos half angle and tan half angle ढूंढ सकते हैं। मैं ढूंढूंगा नहीं क्योंकि मैं तो आपको देखिए अब ठीक है मैंने एक प्रूफ कर दिया, ऐसे सेम केस में आप सेकंड प्रूफ करेंगे। If suppose आपको, अ, sine A by two proof करना है तो सेम वही वही तरीका है बच्चों, one upon under root of one minus cos, वहाँ पे प्लस आएगा cos upon two, same same situation आपको कॉस ए रख देना है and then cross multiply and all, बाकी सारा कुछ एज इट इज है, एज इट इज। जैसे मैंने sine को प्रूफ किया वैसे ही कॉस प्रूफ होगा। और टेन प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, once you got sine and cos, tan तो क्या होता है sine अपॉन कॉस होता है, कहानी खत्म। तो मैं बच्चों अब यहाँ पे आपको सीधे कॉस का फॉर्मूला बताने वाला हूँ और एकदम जबरदस्त तरीके से याद कराने वाला हूँ। तो देखो बच्चों कॉस एग्जैक्टली होता क्या है। अच्छा sine ए, पहले तो इसको याद करना सीख लेते हैं कि बच्चों sine half angle अगर याद रखना है तो खाली इतना याद रखो, सब सच बक, बस इतना याद कर लो, अंडर रूट ऑफ सब सच बक, S minus B S minus C B B into C. Same अगर हमको बच्चों कॉस याद रखना है that is cos A by two, तो कॉस ए बाय टू होगा हमारा अंडर रूट ऑफ सास, ध्यान देखना सास, थोड़ा उल्टा लिख दीजिए नहीं तो सास नहीं निकलेगी आपकी भी, ऐसे लिखेंगे तो ज्यादा अच्छा है, S minus A into S upon B C, that is सास बक, सास बक। तो I think याद हो गया होगा दो, सब सच बक सास बक। एंड बच्चों टेन आपको बचपन से पता है, टेन क्या होता है हमारा, that is sine upon cos, यानी कि this upon this. सीधे लिखता हूं आंसर बच्चों, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। जैसे दोनों को डिवाइड करेंगे, बीसी बीसी कट गया, ऊपर क्या बचा, सब सच बटे सास, that's it. ये हो गया हमारा टेन ए बाई टू, ये हो गया हमारा cos A by two and this is your sine A by two. दो सौ परसेंट आपको याद हो जाएगा, याद करना बहुत आसान है, तीनों फॉर्मूले आपकी खोपड़ी में फिट हो जाएंगे। Sine ए बाई टू वापस देखते हैं, sine A by two is सब सच बक, cos A by two is सास बक, सास ध्यान देना, S minus A S upon बक। और टेन क्या होता है बच्चों, sine अपॉन कॉस, यानी कि दोनों को डिवाइड कर दो। जिस दिन आपने दोनों को डिवाइड किया बीसी बीसी मर गया, तो ऊपर क्या बचा, सब सच अपॉन सास, और तीनों फॉर्मूले क्लियर हो गए, है ना। मुझे उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट आपको याद हो गया होगा। तो बहुत आसान है इनको याद करना, याद रखना बहुत आसान है। प्रूफ थोड़ा लेंदी था, मैंने करके दिखाया, वो टफ नहीं है, वो भी इजी है, ठीक है। चलो तो ये तीनों आपको याद होने चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं बच्चों, सवाल सॉल्व करने के लिए महा इंपॉर्टेंट है।
तो इनको अच्छे से एकदम अपनी खोपड़ी में फिट कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, जैसा कि हेरॉन्स फार्मूला मैंने बीच में ही आपको बता दिया था बच्चों, A is equal to S, S minus A, S minus B, S minus C and S is semi perimeter, S is equal to A plus B plus C upon two. एक पॉइंट मुझे और डिस्कस करना है बच्चों before we start with exercise. Exercise तो महाचिंदी है, पर एक पॉइंट आपको जो और आना चाहिए दैट मेरे हिसाब से एरिया ऑफ ट्राइंगल निकालने का एक और फार्मूला। एरिया ऑफ ट्राइंगल बच्चों देखो बचपन से पढ़ रहे हैं अपन, वो होता है हाफ बेस हाइट। ये हमने बचपन से पढ़ा हुआ है कि सर ये होता है एरिया ऑफ ट्राइंगल, जो कि हम छोटे छोटे थे तब से पढ़ रहे हैं, half into base into height. लेकिन अगर अब मैं ना अपने ट्राइंगल में एसओटी में बात करूं बच्चों, अगर ये मेरा ट्राइंगल है, अच्छे से देखेंगे सारे बच्चे, ये मेरा जनरल ट्राइंगल है एबीसी, इसकी यूजुअल नोटेशन ये छोटा ए, दिस इज माय छोटा बी एंड दिस इज माय छोटा सी। ये हाइट है, अगर सपोज सपोज ये 90 डिग्री हाइट है, तो आप अगर अच्छे से ऑब्जर्व करें, जो याद रखना है आपको, मैंने साइन रूल में आ, सारा कुछ करा रखा हुआ है, साइन रूल में प्रूफ करके भी दिखाया था वहां पे। तो अगर मैं इस इस एंगल को देखूं बच्चों, ध्यान देना, अगर मैंने बोला मेरे को हाइट चाहिए निकालनी है, तो आप बोलेंगे सर साइन बी लगा लीजिए। साइन बी होता है opposite upon hypotenuse, hypotenuse C है, तो बच्चों यहाँ से हाइट मिल जाता है सी साइन बी और बेस ए है, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल आपको क्या मिलेगा बच्चों, यहाँ से हाफ ए, बेस ए है, हाइट क्या मिला C sine B. So basically area of triangle मुझे क्या मिल गया, that is half A C sine B. ये आपको याद होना चाहिए, हमने साइन रूल में प्रूफ भी किया है, लेकिन यहाँ पे आपको बाय हार्ट होना चाहिए क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी हमको सवाल सॉल्व करने में। आप A B A C sine B लें या ए बी साइन सी लें या बी सी साइन ए लें, तीनों काम करेंगे और तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है एंड इनका मोस्ट वेलकम है हमारे सवालों में, तो कृपया करके आपको याद रखना है। ये इतनी बातें आपको याद रखनी है बच्चों बिफोर वी स्टार्ट एक्सरसाइज 3.2। देखिए बेसिक्स काफी है, ये अपने आप में एक चैप्टर है, एसओटी सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल पूरा चैप्टर है। उस चैप्टर को आपकी बुक में एक एक एक्सरसाइज में कंसाइज करके दे दिया कि भैया एक एक्सरसाइज में पढ़ लो, तो टाइम तो लगेगा इसको पढ़ने में। तो दो वीडियो तो हमारे चले गए समझो बेसिक्स में। पहला वीडियो मैंने बनाया था बच्चों लगभग वो भी थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स का था और ये भी ऑलमोस्ट फोर्टी टू मिनट्स पहुंच चुका है। सो कृपया करके इन दोनों वीडियो को बहुत अच्छे से क्लियर कर लेंगे सो दैट हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा 3.2 जिसमें हम डिस्कस करेंगे, बड़ा एक्सरसाइज है, काफी सवाल है उसमें भी, आई थिंक बारह तेरह कुछ सवाल है, दस बारह सवाल है, उनको करने में भी समय जाएगा, लेकिन अगर आपके कंसेप्ट क्लियर हैं तो सवाल आप बहुत स्पीड में उड़ा देंगे। ठीक है बच्चों, सो आज का वीडियो यहीं स्टॉप करेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे एक्सरसाइज के साथ। So bye bye, take care, पढ़ते रहें, मुस्कुराते रहें।